Alright hey guys what's up everybody, आप सबका वेलकम है मेरे इस चैनल में। मेरा नाम है Saarvendra और मैं Photoshop edit, PicsArt edit and Lightroom के preset भी सब कुछ प्रोवाइड करता हूँ आपको इन वीडियोस के थ्रू। यूट्यूब वीडियोस मेरी जो भी होती हैं बहुत ही अच्छी रहती हैं और इसमें आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक कर देना। इसमें मैं आपको बताऊँगा black moody टोन कैसे अचीव होती है, जो मैंने ये प्रोफाइल लगा रखी है और जस्ट Instagram पे भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये बहुत ही अच्छी एडिट करी थी मैंने। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये वाली फ़ोटो है और जस्ट बहुत ही अच्छे से क्रिएट कर रखी है मैंने इसे और इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है और आपको सारा preset मिलेगा, ये टैटूज़ मिलेंगे कैसे कैसे मैंने लगा रखे हैं और हेयर मैंने कैसे लगा रखा है ये भी मैं बताऊंगा आपको picsart के अंदर और बहुत ही ईजी tutorial होने वाला है। और अगर आपको सारी चीज़ें Download करनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक जाए सब कुछ दे रखा है मैंने, आप वहाँ जाके ज्वाइन कर सकते हो और वहाँ से क्लिक करके कहीं पे भी Download कर सकते हो। और मीडिया फायर की भी लिंक एज वेल एज रहेगी और XMP Photoshop और picsart और lightroom सब में वर्क करेगा जिसमें भी आपको चाहिए, ठीक है। शायद picsart में नहीं होता है XMP वाला फंडा, lightroom lightroom में होते हैं। सो स्टार्ट करते हैं इस tutorial के साथ और सपोर्ट करना यार, थोड़ा लो रखा है सपोर्ट। सो यहाँ picsart की तरफ बढ़ते हैं और यहाँ मैं थोड़ा फ़ोन को रोटेशन मोड पे डाल देता हूँ। सो यहाँ सबसे पहले मेरे को एडिट फ़ोटो करनी है और एडिट फ़ोटो में सबसे पहले मैं बैकग्राउंड ले लेता हूँ। सो ये बैकग्राउंड बहुत अच्छे से मैंने क्रिएट कर रखा है, मास्क एंड स्टैम्प से हर चीज़ गायब कर रखा है और ये अनस्प्लैश से मैंने Download करा था, आपको अनस्प्लैश डॉट कॉम पर मिल जाएगा ईज़िली और वहाँ से सारी कॉपीराइट फ्री इमेजेस होती हैं। सो वहाँ से यूज़ करना, आप जैसे मर्जी यूज़ कर सकते हो इस इमेज को। सो, यहाँ सबसे पहले मैं बढ़ता हूँ अपने आप को इंपोर्ट करने पे। इंपोर्ट यहाँ करता हूँ और यहाँ पे जो भी मेरी प्लेसमेंट रहेगी वो यहाँ पे रहेगी और जस्ट मैं अपने आप को अच्छे से प्लेस कर लेता हूँ जहाँ मेरे को लगे कि हाँ परफेक्ट है और कहीं प्रॉब्लम नहीं आए। सो यहाँ थोड़ा सा सर ऊपर है, इसको थोड़ा सा नीचे कर दूँगा और ये परफेक्ट लग रहा है अब मुझे, ठीक है। और यहाँ से मैं डन कर दूँगा। अब उसके बाद मेरे को दोबारा से इंपोर्टिंग में जाना है और ये सारी चीज़ें आपको बहुत ईजिली आ जाएंगी। और ये टैटूज़ हैं, अब तो टैटूज़ फटाफट इंपोर्ट हो जाते हैं। सो ये टैटू है, यहाँ सबसे पहले लगा देता हूँ फटाक फटाक। छोटा करना है इसे यहाँ पे थोड़ा, ठीक है। और यहाँ ओपेसिटी इसकी हमेशा फुल हाई नहीं रखनी है, जितना बड़ा आपको टैटू चाहिए, जैसे इतना चाहिए इतना चाहिए, तो वो डिपेंड करता है आपको कितना टैटू चाहिए। कईयों को ज़्यादा बड़ा चाहिए होता है, कईयों को नहीं चाहिए होता है, तो ओपेसिटी आप रिड्यूस करेंगे तो और अच्छे से ब्लेंड हो जाएगा। यहाँ ओपेसिटी रिड्यूस कर देना, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे पेशेंस वाला टैटू है और यहाँ थोड़ा सा इसको देख के रखना है अपने नेक के अराउंड पे कि वो परफेक्टली फिट हो जाए।
थोड़ा जूम कर लेता हूँ मैं। सो, यहाँ पे आप जो ब्लेंड आएगा वो आएगा मल्टीप्लाई, और यहाँ से आप थोड़ा सा इसके रिड्यूस भी कर सकते हो ओपेसिटी अच्छे से ब्लेंडिंग क्रिएट करने के लिए, ठीक है। अब उसके बाद हेयर्स की बारी है। हेयर्स लगाने हैं मुझे जस्ट, और सिंपल है यार हेयर्स लगाने, इसमें मैंने बहुत अच्छे से क्रिएट कर रखे हैं और ये सब ड्रॉ कर रखे हैं हेयर्स बाय हैंड मैंने। सो यार लाइक ज़रूर कर देना इस वीडियो को अगर आप यूज़ कर रहे हो ये हेयर्स कहीं पे भी। सो यहाँ आप देख सकते हैं परफेक्टली अच्छे से ब्लेंड हो गए हैं हेयर्स भी। अब जो बचे हैं बस वो है वो ये आईज़। सो आईज़ को अच्छे से प्लेस करते हैं। आईज़ आईज़ सो कुछ यहाँ पे सही लग रहे हैं मुझे, और यहाँ मैं टिक कर देता हूँ। अब आप देख सकते हैं कि इमेज बहुत अच्छे से क्रिएट हो गई है। अब हम lightroom में जंप करेंगे, और lightroom में जंप करने से पहले सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि लोकेशन पे आपने कहाँ preset पेस्ट करना है, कॉपी पेस्ट जो भी होता है, आ, क्योंकि lightroom के अंदर एकदम से शो नहीं होता है यूज़र preset, और बहुत लोग कहते हैं DNG से होता है, इससे होता है, उससे होता है। सो XMP से भी होता है, मैं आपको करके दिखाऊँगा अभी। और जस्ट वो वो स्टेप्स आपने फॉलो करने हैं और आपका भी preset वर्क करेगा। और इसी इमेज पे मैं आपको preset करके दिखाऊंगा। यहाँ सबसे पहले मैं इमेज को सेव कर देता हूँ। यहाँ ये सेव हो गई है। अब उसके बाद मैं आगे बढ़ता हूँ अपने। सो यहाँ सबसे पहले आपको अपना फ़ाइल मैनेजर सर्च करना है। तो यहाँ मेरा ये है फ़ाइल मैनेजर। फाइल्स में नहीं जाना है आपने, गूगल की फ़ाइल से थोड़ी ख़राब होती है, इसमें कुछ मिलता नहीं है सही से। फ़ाइल मैनेजर जो आपका फ़ोन का होता है ओरिजिनल, उसमें ही जाना है, क्योंकि उसके बिना आपका वर्क नहीं होएगा। फिर आपको स्टोरेज की तरफ जाना है। अगर आपके दो हैं, एसडी कार्ड या एक्सटर्नल एसडी कार्ड, मेरे में इंटरनल मेमोरी है बस। आपको एक्सटर्नल में पेस्ट नहीं करना है कभी भी, एक्सटर्नल में हमेशा ख़राब हो जाएगा। आपको इंटरनल में जाना है, ठीक है। और यहाँ एंड्रॉयड है, एंड्रॉयड में जाना, ठीक है। फिर उसके बाद आपने डाटा में जाना है, ना कि ओ बी बी या किसी ओ बी जे मीडिया में, और यहाँ डाटा में जाना है। और फिर यहाँ बहुत सारे फोल्डर आ जाएंगे। अब इन फोल्डर में से आपको एक फोल्डर सर्च करना है, वो है अडोब lightroom का। तो यहाँ आप देख सकते हैं अडोब lightroom का ये फोल्डर दिख रहा होगा आपको। तो ये एल आर मोबाइल लिखा है, आपके में भी होगा, अगर नहीं है तो आप क्रिएट कर सकते हैं इसे, ठीक है। होना चाहिए, क्योंकि जब आप lightroom मोबाइल इंस्टॉल करोगे तो ये अपने आप क्रिएट होता है, ठीक है। फिर उसके बाद एडोब lightroom मोबाइल में आना है आपने, और यहाँ आपको एक फ़ोल्डर मिलेगा फाइल्स का। फाइल्स के बाद कार्सल डॉक्यूमेंट्स, तो इसमें भी आगे क्लिक करना है।
फिर यहाँ आपको दो फोल्डर दिखेंगे, ओरिजिनल्स और ज़ीरो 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 वाला। तो ज़ीरो ज़ीरो में आपने पेस्ट करना है। ज़ीरो के बाद आपने कैटलॉग ओ जेड कैट लिखा है उस पर नहीं करना है। नेक्स्ट है प्रोफाइल्स, प्रोफाइल्स में जाना है क्योंकि हमारी जो भी कलर ग्रेडिंग होती है वो प्रोफाइल से होती है और किसी और चीज़ से नहीं होती है। फिर आपने सेटिंग्स में ऐड करना है और फिर आपने आना है यूज़र कैमरा प्रोफाइल में नहीं जाना है। यूज़र कैमरा हमारा नहीं है, हमारा ये जो कैमरा प्रोफाइल्स है वो स्टाइल्स है, ठीक है। कैमरा प्रोफाइल हम यूज़ नहीं कर रहे हैं, हम यूज़र स्टाइल यूज़ कर रहे हैं। और यहाँ मैंने पेस्ट कर रखा है Tony V V X M P. So यही आपको चीज़ जहाँ आप सेव करोगे चाहे Download करोगे, जैसे मैंने यहाँ एक फ़ोल्डर पहले से बना रखा है lightroom preset नाम से। फिर यहाँ से मैं आ, वो करूँगा, कट करूँगा और फिर जल्दी से जाऊँगा वहाँ पे जहाँ जहाँ मुझे जाना है, ठीक है। तो यहाँ ऐसे मैं जल्दी जल्दी कर दे रहा हूँ, आपको पूरा समझा दिया है वैसे मैंने, ठीक है। और यहाँ आपने पेस्ट कर देना है। सो यहाँ मैंने पहले से पेस्ट कर रखा है तो मैं यहाँ दोबारा पेस्ट नहीं करूँगा। ये बस आपको समझाने के लिए था क्योंकि बहुत लोगों को प्रॉब्लम होती है preset पेस्ट करने में और कईयों के चलते नहीं है preset. और जो मैं एग्जाम भी प्रोवाइड करूँगा वो मैंने अभी खुद टेस्ट कर रहा हूँ, आपके सामने पूरी परफेक्ट रहेगी। और ये पूरा कहीं से मैंने preset उठाया नहीं है, ये जस्ट मेरा खुद का क्रिएटेड है black moody tones के लिए और परफेक्ट वर्क करेगा जब आपके स्किन थोड़ी ब्राइट हो, ना कि डार्क कंडीशन में। जब आपका स्किन थोड़ा ब्राइट रहेगा तभी ये परफेक्टली वर्क करेगा preset. सो ट्राई करें कि आप थोड़ा आ, ना कि लाइट में जाए, सनलाइट में बिल्कुल फ़ोटो ना क्लिक करें, थोड़ा डार्क साइड पे क्लिक करें हल्का सा, बस चेहरे पे लाइट आनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ lightroom की तरफ मैं बढ़ जाता हूँ और अपनी फ़ोटो को करता हूँ इंपोर्ट, जो मैंने एडिट कर रखी है अपनी। तो यहाँ ये एडिट हो रखी है, अब picsart वाली फ़ोटो है, अब यहाँ इंपोर्ट कर दी है। सो यहाँ पे ये मेरी फ़ोटो आ गई है। अभी थोड़ा फ़ोन को रोटेट कर देता हूँ। अब जो चीज़ मुझे करनी है वो इसमें आपको दिख जाएगा। अगर मैं यहाँ रोटेशन इधर की साइड करता हूँ तो यहाँ आप देखोगे कि ये preset लिखा हुआ है। तो यही है, बस आपने preset में आना है। सो ये है preset का बटन। और यहाँ पे आपको सबसे पहले जब आपको ये डायरेक्ट नहीं दिखेगा, यहाँ आपको इसमें नीचे आना पड़ेगा और यहाँ आपको दिखेगा यूज़र preset. फिर जब आप इस पर क्लिक करोगे तब आपका ये preset आएगा। अब मैं जैसे ही क्लिक करूँगा, बूम, मेरी फ़ोटो पे वो picsart वो फ़िल्टर अप्लाई हो गया और बिल्कुल सेम एडिट हो गई है जैसे मैंने पे पोस्ट करी थी। पहले मैं बहुत सारे वैसे स्लाइडर से करके बताता था तो लोगों को समझ में नहीं आता था। सो यार ये मुझे फंडा बहुत अच्छा लगा और यूनिक लगा एक अपने ही वे में। सो यही तरीका है जिससे आप ईज़िली preset अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ से टिक कर देना। अब उसके बाद जो भी आपको कलर करेक्शन अप्लाई करनी है, लाइक थोड़ा विनियट यूज़ करना होता है तो आप विनियट भी कर सकते हैं। और यहाँ पे पहले से ही सारी चीज़ें अप्लाइड हैं, थोड़ा बहुत आपको मॉडिफिकेशन करना पड़ेगा यहाँ हाईलाइट्स और कॉन्ट्रास्ट में, जो भी आपको अच्छी लगती है। थोड़ी हाईलाइट्स कर देंगे तो आपका फेस ग्लो दिखेगा जैसे मेरा दिख रहा है। फिर उसके बाद share, save to device and boom. और अगर आपको आपकी पोस्ट पे लाइक नहीं आ रहे हैं तो मैंने हैशटैग वाली वीडियो अपलोड कर रखी है, आप वो भी जाके चेक कर सकते हैं, उससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी आपकी पोस्ट की रीच इंक्रीज़ करने में। तो प्लीज़ ज़रूर चेकआउट करें उसे। And thank you and have a nice day.